Class tenth exercise 2.3 question 1 क्या है देखते हैं। Divide the polynomial px by the polynomial gx and find the quotient and remainder in each of the following. हमें यहाँ पे थ्री पार्ट्स दे रखे हैं, इनके अंदर हमें px और gx दो पॉलिनोमियल दे रखी हैं। Px को हमें gx से डिवाइड करना है, तो किस तरीके से हम कोशिएंट और रिमाइंडर निकालेंगे देखते हैं। लॉन्ग डिवीजन मेथड का यूज करेंगे। Px क्या है हमारे पास, x की three minus three x square plus five x minus three. इसको हमें डिवाइड किससे करना है, एक्स स्क्वायर माइनस टू से। अब पॉलिनोमियल की डिवीजन कैसे होगी वो देखो। यहाँ पे px की फर्स्ट टर्म क्या है, x की थ्री है, और हमारा gx की फर्स्ट टर्म क्या है, x की टू है। तो यहाँ पे पावर डिक्रीज हो जाएगी, तो थ्री में से टू गया, x बचा, या फिर ऐसे कट कर लेते हैं तो हमारे पास क्या आएगा, x। तो कोशिएंट की फर्स्ट टर्म आ गई हमारे पास x होगी। अब x की मल्टीप्लाई किससे होगी, एक्स स्क्वायर से। X की एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई क्या हो गई, x की थ्री, फिर x की मल्टीप्लाई होगी टू से, तो माइनस टू की x से मल्टीप्लाई माइनस का टू एक्स। तो x वाले टर्म के ही बिल्कुल नीचे इसको रखेंगे। अब आगे देखते हैं, यहाँ पे x क्यूब एक्स क्यूब दोनों पॉजिटिव हैं तो हमें सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा, साइन चेंज करेंगे, ये माइनस हो गया, ये प्लस हो गया, इस बीच वाले टर्म के साइन चेंज नहीं करेंगे हम, ठीक है। ये कैंसिल आउट हो गया, यहाँ पे क्या आ गया, माइनस का थ्री एक्स स्क्वायर, यहाँ पे फाइव एक्स और टू एक्स क्या हो गया, प्लस का सेवन एक्स, और माइनस थ्री हमारा क्या आ जाएगा, एज इट इज नीचे आ जाएगा। अब फिर क्या करेंगे, यहाँ पे माइनस का थ्री एक्स स्क्वायर है, इसको किससे डिवाइड करेंगे हम, जी एक्स की फर्स्ट टर्म से, एक्स स्क्वायर से। एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट गया तो क्या आ गया, माइनस थ्री पे जाएगा। अब कोशिएंट की नेक्स्ट टर्म आ गई माइनस थ्री। अब माइनस थ्री की एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस का three x square, minus three की माइनस टू से करेंगे तो क्या हो गया, माइनस माइनस प्लस हो गया, थ्री टू जा सिक्स, तो प्लस का सिक्स। इसको विदाउट एक्स वाली टर्म के नीचे रखेंगे। अब यहां पे फिर हमें क्या करना पड़ेगा, सब्ट्रैक्शन, तो साइन चेंज हो जाएंगे, माइनस का प्लस हो जाएगा और प्लस का माइनस हो जाएगा, ये कैंसिल आउट हो गया। यहां पे इस टर्म को लेके आएंगे एज इट इज नीचे, सेवन एक्स माइनस सिक्स और माइनस थ्री क्या हो गया, माइनस का नाइन। अब यहां पे एक्स की डिग्री क्या है, वन, और यहां पे जिससे हम डिवाइड कर रहे थे उसकी डिग्री क्या है, टू। तो अब फर्दर यहां पे डिवीजन नहीं होगी, क्योंकि यहां पे जिसको हमें डिवाइड करना है उसकी डिग्री क्या है, जी एक्स से कम है। तो यहां पे कोशिएंट क्या आ गया हमारे पास, सेवन, ओ कोशिएंट आ गया हमारे पास x माइनस थ्री, और रिमाइंडर क्या आ गया हमारे पास, सेवन एक्स माइनस नाइन। ये हो गया मेरा आंसर। क्लियर है? नेक्स्ट देखते हैं इसका सेकंड पार्ट क्या है।
सेकेंड पार्ट में हमें px दे रखा है x की four minus three x square plus four x plus five और gx दे रखा है x square plus one minus x. अब यहाँ पे x की डिग्री देखो, यहाँ पे x की टू है, फिर वन आ गया, यहाँ पे x की वन आ गया। एक डिक्रीजिंग ऑर्डर में यहाँ पे डिग्री नहीं है, तो पहले हम इसको क्या करेंगे, एक डिक्रीजिंग ऑर्डर में लिखेंगे। तो gx is equal to क्या हो जाएगा, x square minus x plus one. अब हम इसको डिवाइड करते हैं। यहां पे देखो डिवाइड करते टाइम यहां पे px क्या दे रखा है, x की फोर, फिर माइनस का थ्री एक्स स्क्वायर है, मतलब x की पावर थ्री यहां पे मिसिंग है, तो हम उसके लिए थोड़ा सा स्पेस छोड़ देंगे। फिर क्या होगा, माइनस का थ्री एक्स स्क्वायर प्लस का फोर एक्स प्लस का फाइव। अब इसको डिवाइड किससे करना है हमें, एक्स स्क्वायर माइनस एक्स और प्लस वन से। अब यहां पे देखेंगे px की पहली टर्म क्या है, फर्स्ट टर्म x की फोर है और gx की फर्स्ट टर्म क्या है, x की टू। तो यहां पे x की टू से इसको कट करेंगे तो क्या आ जाएगा, x की टू, पावर डिक्रीज हो जाएगी, फोर में से टू गया टू आ गया। तो कोशिएंट की फर्स्ट टर्म क्या आ गई, x की टू। अब x की टू की x की टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो x की फोर आ गया। अब x की टू की x से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, यहां पे पावर वन है तो पावर ऐड हो जाएंगी, तो माइनस x की पावर थ्री। अब पता चल गया क्यों हमने यहां पे स्पेस छोड़ा था। फिर वन से हम एक्स स्क्वायर की मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस का एक्स स्क्वायर हो गया। देखते हैं इसको सिंप्लीफाई करके, साइन चेंज करेंगे, माइनस प्लस माइनस, ये कैंसिल आउट। यहां पे क्या आ गया, x की थ्री, और यहां पे क्या आ जाएगा, माइनस एक्स स्क्वायर और माइनस थ्री एक्स स्क्वायर क्या हो गया, माइनस का फोर एक्स स्क्वायर, और ये टर्म हमारी एज इट इज नीचे आ जाएंगी, प्लस का फोर एक्स और प्लस का फाइव। क्लियर। अब हमें क्या करना है, यहां पे हमारी फर्स्ट टर्म क्या है, x की थ्री है, इसको हमें x की पावर टू से डिवाइड करना है, कैंसिल हो गया तो यहां पे क्या आ गया, x आ गया, प्लस का x आ जाएगा। X की एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई, x की थ्री, x की माइनस एक्स से करेंगे तो माइनस एक्स की टू, x की वन से करेंगे तो क्या आ गया, प्लस का x आ गया। क्लियर है। अब यहां पे फिर हम सब्ट्रैक्ट करेंगे, ये माइनस हो गया, ये प्लस हो गया, ये माइनस हो गया, कैंसिल आउट। माइनस के फोर एक्स स्क्वायर में से एक्स स्क्वायर गया तो क्या हो गया, माइनस का three x square, four x में से एक्स गया तो यहां पे प्लस का थ्री एक्स और फाइव आ जाएगा हमारा एज इट इज. ठीक है, नेक्स्ट स्टेप देखते हैं। माइनस का थ्री एक्स स्क्वायर, इसको किससे डिवाइड करेंगे, एक्स स्क्वायर से। एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट गया तो कितना आया आप कोशिएंट, माइनस थ्री। तो माइनस थ्री की एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई, माइनस का three x square, minus three की माइनस एक्स से करेंगे तो प्लस का थ्री एक्स, और माइनस थ्री की वन से करेंगे तो माइनस का थ्री। अब इनके साइन फिर चेंज करेंगे, माइनस का प्लस हो जाएगा, प्लस का माइनस और माइनस का प्लस, ये कैंसिल आउट हो गया, ये प्लस के थ्री एक्स से माइनस थ्री एक्स भी कैंसिल आउट, फाइव और थ्री क्या आ गया, एट। अब यहां पे कोशिएंट जो आया हमारा वो क्या आ गया, x square plus x minus three, और रिमाइंडर जो आया है हमारा वो कितना आया है, एट आ गया। ये हमारा क्या हो गया यहां पे आंसर।
समझ में आ गया सेकंड पार्ट भी। नेक्स्ट देखते हैं इसका थर्ड पार्ट क्या है। थर्ड पार्ट में हमें px दे रखा है x की four minus five x plus six और gx हमें दे रखा है टू माइनस एक्स स्क्वायर। अब यहां पे भी हमें पहले क्या करना पड़ेगा, इनकी पावर को डिक्रीजिंग ऑर्डर में लिखेंगे। तो gx क्या हो जाएगा यहां पे, माइनस का एक्स स्क्वायर और प्लस का टू, क्योंकि हाईएस्ट डिग्री आगे आएगी फिर हमारी कांस्टेंट टर्म आएगी। अब डिवीजन देखते हैं इसकी क्या आएगी यहां पे। पहले देखो क्या दे रखा है, x की फोर, फिर उसके बाद यहां पे x की वन दे रखा है, बीच में हमारी x की थ्री और x की टू मिसिंग है टर्म, तो हम यहां पे स्पेस छोड़ देंगे। माइनस का फाइव एक्स प्लस का सिक्स, इसको किससे डिवाइड करेंगे, minus x square plus two से। देखते हैं यहां पे पी एक्स की फर्स्ट टर्म क्या है, x की फोर, और यहां पे हमारी जी एक्स की फर्स्ट टर्म क्या है, माइनस का एक्स स्क्वायर। एक्स स्क्वायर से इसको कट करेंगे तो minus sign as it is, x की पावर टू आ जाएगा। तो किस पे गया, माइनस की एक्स स्क्वायर पे, माइनस माइनस प्लस हो गया, एक्स स्क्वायर की एक्स स्क्वायर की मल्टीप्लाई एक्स की फोर हो गया। माइनस एक्स स्क्वायर की टू से करेंगे तो क्या आ जाएगा, माइनस का टू एक्स स्क्वायर। देखते हैं आगे क्या आया, यहां पे सब्ट्रैक्ट करेंगे, माइनस साइन चेंज हो जाएगा, माइनस का प्लस हो जाएगा, ये कैंसिल आउट। यहां पे क्या आ गया, टू एक्स स्क्वायर, ये टर्म हमारी एज इट इज नीचे आ जाएंगी, माइनस का फाइव एक्स और प्लस का सिक्स। अब हमें किसको करना है, टू एक्स स्क्वायर को माइनस के एक्स स्क्वायर से डिवाइड करना है। एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कैंसिल, यहां पे क्या आ गया, माइनस का टू बच गया, तो माइनस टू पे जाएगा। माइनस टू की माइनस एक्स स्क्वायर से करेंगे तो प्लस का two x square, minus two की प्लस टू से करेंगे तो क्या आ जाएगा, माइनस का फोर। इसको विदाउट एक्स वाली टर्म के नीचे रखेंगे। अब देखते हैं यहां पे फिर सब्ट्रैक्शन करेंगे तो साइन चेंज, ये माइनस ये प्लस, ये कैंसिल आउट हो गया, माइनस का five x as it is, six और फोर क्या हो गया, प्लस का टेन। ठीक है, अब x की डिग्री क्या है यहां पे वन, और जिससे हम डिवाइड कर रहे थे जी एक्स उसकी डिग्री कितनी है, टू है, तो फर्दर डिवीजन नहीं होगी। तो कोशिएंट क्या आ गया मेरा यहां पे, माइनस का एक्स स्क्वायर माइनस टू, और रिमाइंडर क्या आया मेरा, माइनस का फाइव एक्स प्लस टेन। तो ये हो गया क्या आंसर। आई होप क्लियर है। चैनल को सब्सक्राइब करना आने वाली वीडियोज की नोटिफिकेशन के लिए।